दोस्तों, आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि क्या आपका सेक्स टाइमिंग सही है, नॉर्मल सेक्स टाइमिंग कितना होना चाहिए, कहीं आप Premature ejaculation या शीघ्रपतन के शिकार तो नहीं हो रहे हैं। दोस्तों, इन्हीं सभी बातों के बारे में आज वो मैं आपको मैं जानकारी दूंगा। दोस्तों, मैं Dr Kuldeep Jangid एक बार फिर से आपका मेरे YouTube Channel में स्वागत करता हूं। मैं Jodhpur में होम्योपैथी कंसल्टेंट हूं, आप चाहें तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैंने अपना पता, अपना डिटेल डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। दोस्तों, वैसे सेक्स टाइमिंग सभी का अलग-अलग होता है, लेकिन जब कभी भी आप कोई अपने दोस्त से बातचीत करते हैं या आप अगर आपको पॉर्न वीडियोस देखने की बहुत ज़्यादा आदत है, लत लगी हुई है और आप उसमें जो उसका करेक्टर होता है उससे आप अपने आप को कंपैरिजन कर बैठते हैं या अपने दोस्तों की बातों में आते हैं, तो आपको इसमें एक कन्फ्यूज़न की स्थिति डेवलप हो जाती है और आप हीन भावना से ग्रसित हो जाते हैं और आपको लगता है कि उनका सेक्स टाइमिंग बहुत अच्छा है और आपका जो सेक्स टाइमिंग है वो काफ़ी कम है, आप Premature ejaculation के शिकार है और आप सेक्स से धीरे धीरे कतराने लग जाते हैं। आपको सेक्स करने से आपको घबराहट होती है, जिससे आपको परफॉर्मेंस को लेकर आपका जो एंजाइटी होता है वो बढ़ जाता है और आपको इसके साथ साथ आगे जाकर आपको ईडी या नपुंसकता की आपको शिकायत भी आना शुरू हो जाती है और आपका इसका जो इन सब बातों का जो इफेक्ट होता है वो आपके वैवाहिक जीवन पे पड़ता है, जिससे आपके वैवाहिक जीवन में भी खटास आना शुरू हो जाती है। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका जो सेक्स टाइमिंग होता है वह कितना होना चाहिए और क्या आपका सेक्स टाइमिंग सही है। दोस्तों, इसमें सबका अलग-अलग सेक्स टाइमिंग होता है, किसी का किसी से कोई कंपैरिजन नहीं होता है। बट इसमें जो यूजुअली और जो नॉर्मली जो सेक्स टाइमिंग की अगर हम बात करें तो जो होना चाहिए, जिसमें international society of sexual medicine को काफ़ी रिसर्च करनी पड़ी थी और उन्होंने एक अनुमान दिया है कि चार मिनट से लेकर अगर आपका आठ मिनट मिनट तक के बीच का आपको अगर सेक्स टाइमिंग रहता है तो वह एक नॉर्मल सेक्स टाइमिंग होता है। किसी का इससे ज़्यादा भी हो सकता है। यदि दोस्तों आपको अगर पेनिट्रेट करने के बाद में पिछले लगभग छः महीनों से ऐसा हो रहा है कि आपके साथ में अक्सर आप एक मिनट के अंदर या एक मिनट के आसपास आप डिस्चार्ज हो जाते हैं, तो यह जो कंडीशन होती है यह आपकी कंडीशन इंडिकेट करती है कि आपको Premature ejaculation या आपको शीघ्रपतन की शिकायत है। दोस्तों, अगर आपको Premature ejaculation या आपको शीघ्रपतन की प्रॉब्लम है तो आप इसके लिए होम्योपैथी ले सकते हैं, क्योंकि होम्योपैथी में Premature ejaculation के लिए बहुत ही अच्छी अच्छी मेडिसिन अवेलेबल होती है, जिसके द्वारा आप अपनी शीघ्रपतन की शिकायत को बड़ी आसानी से दूर कर सकते हैं। लेकिन ज़रूरत होती है थोड़ा सा पेशेंस की, पेशेंस के साथ ट्रीटमेंट लेने की। दोस्तों, अगर आपके आसपास कोई भी होम्योपैथी डॉक्टर हैं तो आप अपनी Premature ejaculation की जो प्रॉब्लम है या आपको शीघ्रपतन की शिकायत है तो आप उनसे डिस्कस करें, आपको ज़रूर निश्चित तौर पे आपको इसको बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। दोस्तों, यह एक छोटी सी जानकारी है जो आज मैंने आपके साथ में शेयर की है। मैं उम्मीद करता हूँ आज मैंने आपके साथ में जो भी जानकारी शेयर की आपको पसंद आई है और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। दोस्तों, इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon जरूर दबाएं ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपके पास उसका notification आ सके। Thank you.